जय हिंद दोस्तों, BSF head constable ministerial and ASI steno physical का जो रिजल्ट है वो आपका डिक्लेयर कर दिया गया है। यहाँ पे आप सभी देख लीजिए, अभी आपका नोटिफिकेशन आया है। ये रिजल्ट का PDF है और इसमें आप सभी देख सकते हैं declaration of first phase result, यानी कि पीएसटी और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, जो आपका फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ था उसका ये रिजल्ट है। तो जो भी candidate BSF head constable ministerial and ASI steno का फिजिकल दिए हैं वैसे कैंडिडेट इसमें आप सभी अपना रोल नंबर सर्च करके देख सकते हैं कि आपका जो है इसमें रिजल्ट है या नहीं। यानी कि अगर आप सभी फिजिकल पास होंगे तो आपका जो है रिजल्ट इसमें देखने को मिल जाएगा। तो कितने स्टूडेंट जो है आपका फिजिकल क्वालिफाई किए हैं, चलिए इस वीडियो में देख लीजिए। तो सबसे पहले तो आप सभी को पता है जो आपका इस भर्ती का जो प्रोसेस है वह इक्कीस बारह दो हज़ार बाईस से शुरू हुआ था फिजिकल टेस्ट और अट्ठाईस एक दो हज़ार तेईस तक आपका चला था और अलग अलग सेंटर इसके बनाए गए थे। तो यहाँ पर देख लीजिए टोटल जो कैंडिडेट है यहाँ पे आप सभी देखेंगे एएसआई स्टेनो के लिए बारह सौ पाँच आपका टोटल कैंडिडेट फिजिकल में क्वालिफाई हुए हैं। और इसके अलावा हेड कांस्टेबल जो आपका मिनिस्ट्रियल है उसके अंतर्गत आपका दो लाख अठारह हज़ार चार सौ इक्कीस, यानी कि टोटल की यहाँ पे बात किया जाए तो दो लाख उन्नीस हज़ार छः सौ छब्बीस जो कैंडिडेट है ये फिजिकल क्वालिफाई किए हैं, यानी कि फिजिकल और डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन, यानी कि इतने कैंडिडेट दो लाख उन्नीस हज़ार छः सौ छब्बीस जो कैंडिडेट है आपका रिटन एग्जाम देने वाले हैं। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं काफ़ी ज़्यादा स्टूडेंट जो है फिजिकल क्वालिफाई किए हैं और आपका वैकेंसी मात्र तीन सौ बासठ है और दो लाख उन्नीस हज़ार छः सौ छब्बीस जो कैंडिडेट है आपका रिटन एग्जाम देने वाले हैं। और यहाँ पे अलग अलग आपका सेंटर बनाया गया था, आप सभी को इसके बारे में पता होगा। तो दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पे आप सभी को बता दें, सबसे पहले देख लीजिए यहाँ पे रिजल्ट का जो है डिटेल्स दिया गया है। जो जो कैंडिडेट क्वालिफाई है वैसे कैंडिडेट जो है इसमें आप सभी अपना रोल नंबर देख सकते हैं सर्च करके। और अगर आप सभी फिजिकल क्वालिफाई होंगे तो इसमें आपका रोल नंबर शो कर देगा। तो ये यहाँ पे बारह सौ छब्बीस पेज का जो है आपका ये टोटल PDF है। और इसके अलावा दोस्तों आप सभी यहाँ पर देखेंगे, अभी आप सभी को पता है कि फिजिकल इसका हो चुका है, रिजल्ट भी आपका यहाँ पे रिलीज कर दिया गया। अब जो आपका सेकेंड फेज है, जो आपका सेकेंड फेज होगा इसके अंतर्गत आपका रिटन एग्जाम होने वाला है। और यहाँ पे देखेंगे रिटन एग्जाम का भी डेट आपको बताया गया है, schedule for second phase written examination will be intimated through SMS या email in due course of time to download the admit card. यानी कि यहाँ पे ये बताया गया है कि रिटन एग्जाम की जो जानकारी है वह एसएमएस या ईमेल के थ्रू जो है आपको दे दिया जाएगा। उसके बाद आप सभी इसका एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। और दोस्तों अगर आप सभी फिजिकल क्वालिफाई हैं और रिटन एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए बेस्ट बुक रहेगा चक्षु पब्लिकेशन का। यह एक प्रैक्टिस सेट है जिसमें आपको बीस प्रैक्टिस सेट देखने को मिल जाएंगे और जितने भी प्रैक्टिस सेट है सभी का सॉल्यूशन एंड आंसर सभी कुछ आपको देखने को मिल जाएगा। तो किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो प्रैक्टिस सेट लगाना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। तो इस बुक को आप सभी परचेज कर सकते हैं और BSF head constable ministerial and ASI steno की आप सभी तैयारी कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा या नज़दीक के मार्केट से भी जाकर इस बुक को आप सभी परचेज कर सकते हैं।
तो दोस्तों इसका रिटन एग्जाम का एडमिट कार्ड जो है बहुत जल्द आपका आएगा, इसी मंथ में आपका आने वाला है। बारह मार्च को बारह मार्च को जो है इसका एडमिट कार्ड के बारे में बताया गया था, यानी कि एग्जाम डेट के बारे में, लेकिन बारह मार्च को जो है आपका इसका एग्जाम नहीं होने वाला है। इसी मंथ में आपको लास्ट वीक तक जो है इसका एडमिट कार्ड आपको देखने को मिल जाएगा। और एग्जाम डेट को लेकर अभी कोई ऑफिशियली नोटिस नहीं आया है, लेकिन यहाँ पे जो आपका रिजल्ट है इसमें देखेंगे बताया गया है कि आपका एडमिट कार्ड एसएमएस और ईमेल के थ्रू जो है बताया जाएगा। तो I hope आप सभी समझ गए होंगे। यहाँ से आकर आप सभी चेक कर सकते हैं। इस PDF का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में है, डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर क्लिक करके इस PDF को आप सभी डाउनलोड कीजिए और यहाँ पे आप सभी अपना रोल नंबर सर्च कीजिएगा। अगर आपका रिजल्ट होगा तो रोल नंबर जो है आपका शो कर देगा। तो I hope आप सभी समझ गए होंगे। कोई भी जानकारी हो कमेंट, कोई भी सवाल हो कमेंट सेक्शन में बताइए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।